देखिए, एक शब्द है अभ्यास। तो स्टूडियो में अभ्यास को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से Sentences में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं क्या मतलब होता है अभ्यास का। देखिए, अभ्यास बोलते हैं किसी काम को बार बार करने, दोहराने को हम अभ्यास बोलते हैं, ताकि आदत या महारत हो जाए उस चीज़ पर। तो क्या मतलब हुआ? मतलब हुआ अभ्यास का मश्क या रियाज, जिसको हम बोलते हैं बार बार किसी चीज़ को दोहराना, ढंग से और तरीके से उसको करना, मतलब अभ्यास। इंग्लिश में अभ्यास को बोलते हैं practice, exercise, training, drill, habit, habituation, workout and etc. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं अभ्यास के। एग्जाम्पल से Sentences में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे, क्या कोई सर्वोत्तम अभ्यास है जिसके बारे में मुझे पता होना चाहिए? मतलब इंग्लिश में are there any best practices I should know about. तो यहां पर देखिए प्रैक्टिसेस मतलब अभ्यास। दूसरा एग्जाम्पल है पता नहीं यह किस तरह का अभ्यास है, मतलब इंग्लिश में don't know या I don't know what kind of practice is this या what kind of exercise is this. तो एक्सरसाइज या प्रैक्टिस का मतलब अभ्यास, जिसको हम ड्रिल या ड्रिलिंग भी बोलते हैं। तो आपने अभ्यास शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.